अब हमें एक प्रोग्राम लिखना है कि जो टेम्परेचर में डेटा ले यूज़र से और उसको Fahrenheit में कन्वर्ट करके आउटपुट में दिखाए। तो एक तो पहले हमें सबसे पहले पता होना चाहिए कि Fahrenheit में कन्वर्ट करने के लिए फार्मूला क्या है। तो वो हमारा फार्मूला ये है, F is equal to nine by five into C plus thirty two. तो इसमें हमारा जो भी celcius का वैल्यू होगा वो Fahrenheit में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अब क्या है कि यहाँ पे <clears throat> हाँ मैंने दो वेरिएबल लिए, C और F, float type के। क्यों? क्योंकि जो celcius है हो सकता है कि वो जो यूज़र है वो डेसिमल में दे, और इन केस अगर डेसिमल में नहीं भी देता है तो Fahrenheit में जो वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, क्यों? क्योंकि हो तो यहाँ पे वो डेसिमल में आने के चांसेस हैं, क्योंकि नाइन बाई फाइव एक डेसिमल वैल्यू देगा। हम नहीं भी लेंगे तो कोई इशू नहीं होगा, लेकिन जो डेसिमल वाला वैल्यू होगा वो डिस्कार्ड हो जाएगा, तो इसलिए फ्लोट ले लिया। यहाँ पे मैंने बोला एंटर temperature in celcius, तो यूज़र ने दिया, हमने उसको स्टोर करा लिया C में। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात क्या है कि F, अब हमारे पास ये तो है नहीं, तो इसको हम कन्वर्ट कर देंगे F is equal to क्या, नाइन डिवीजन बाई फाइव, और यहाँ पैरेंथेसिस ज़रूर ज़रूर देना मतलब हमें मैंडेटरी होता है, और यहाँ पे मल्टीप्लाई C, अगर नहीं देंगे तो थोड़ा सा मतलब इशू हो सकता है। वैसे यहाँ पे डिवीज़न पहले हमें बोडमास के अकॉर्डिंग पहले डिवीज़न भी अप्लाई होगा, तो यहाँ पे कोई इशू नहीं होगा, लेकिन इन फ्यूचर ये इशू हो सकता है, तो इसलिए हम ये कोशिश करें कि जो ये पैरेंथेसिस जहाँ भी ज़रूरत हो वहाँ पे दे दें, तो ये बेस्ट प्रैक्टिस रहेगा कि बाद में कभी कोई इशू नहीं रहेगा। नहीं तो ये क्या होगा कि हम सब कुछ सही लिखेंगे फिर भी हमारा करेक्ट जो डिज़ायर्ड होगा आउटपुट नहीं आएगा और हमारा मतलब कंफ्यूज हो जाएंगे कि आखिर एरर है कहाँ। तो इसलिए यहाँ पे मैंने पैरेंथेसिस दिया प्लस थर्टी टू, तो यहाँ पे हमारा थर्टी टू हो गया। तो अब यहाँ पे इसी फॉर्मूले को हम क्या करेंगे, यूज़ कर लेंगे अपने प्रोग्राम में। तो अब क्या है कि ये F is equal to nine by five, यहाँ पे ये स्टार है into C plus thirty two, तो ये जो है celcius में जो वैल्यू है उसको कन्वर्ट करके F में दे देगा, और यहाँ पे परसेंट F, यानी कि अब यहाँ पे क्या है, थोड़ा मैं अच्छा आउटपुट थोड़ा अच्छा दिखे तो इसलिए मैंने किया परसेंट F, यानी कि सपोज कि यहाँ पे आ वैल्यू आ गया टू हंड्रेड, तो टू हंड्रेड यहाँ पे percent F floating point okay C equal to यहाँ पे पहले डिग्री celcius जो यूज़र दिया होगा इक्वल टू कितना Fahrenheit तो यहाँ पे पहले क्या है एफ के जगह यहाँ पे क्या है C है, यहाँ पे C है। तो पहला वाला जो C सपोज कि यूज़र ने हमारा दिया है कि 80 डिग्री celcius, तो 80 डिग्री दिया तो यहाँ पे शो करेगा 80 degree Celsius, 80 C equal to, और Fahrenheit में हमारा सपोज किया गया 284, तो is equal to 284 Fahrenheit. तो ये हमारा प्रोग्राम हो गया।